वेलकुम टू माल जेनल जवाब जिसा को अब सभी ही जानते हैं कि रमजान का मुबारिक महिना जाते ही राकी सावन ने अपने رंग डंग बदल दिये जी यहाँ राकी सावन की बात की जाए तो राकी सावन बहुत दावे करती थी के मैं मुसल्वान हूँ मैंने इसलाम को फॉलो किया है मैं कोई भी ऐसा काम नहीं करूंगी जो दीन के कि खिलाब हो और जिस काम करने से अल्हा इल्हा नाराज हो राकी सावन के एक्टम बदलते रूप को देख कर काफी लोगों का येही केना है कि राकी सावन ने सिर्फ रमजान के लिए अपने आपको कावर किया हुआ था रमजान जाते ही राकी सावन ने अपने आपको जाहिर कर दिया या राकी सावन ने ये साबित कर दिया कि उससे इसलाम से कोई भी इंटरस्ट नहीं है वो सिर्फ और सिर्फ लोगों को दिखावे के लिए और अपने फेन्ट बढ़ाने के लिए नमाज पढ़ती थी और रोजे रख़ती थी राकी सावन के काफी फैंस बिराकी सावन पर बहुत यज़्यदा गुसा हैं और यही कहिना है कि राकी सावन ने आद्ल्खान के साथ भी मज़ाइच किया था और इसलाम के साथ भी मज़ाग किया हुए राकी सावन ने इसलाम का मज़ाग बनाया हुआ है लोगों का ये भी कहना है कि राकी सावन ने पहले लोगों को दिखावे और अपने फेन बढ़ाने के लिए आदिल खान से शादी की और इसलाम कभूल किया जैसे ही आदिल खान डाकी सावन की जिंदगी में आये तो राकी सावन ने आदिल खान को अपनी जिंदगी से निकाल दिया और उन्हीं कामों और उन्हीं ड्रेसिंग में लग गई जिससे आदिल खान डाकी सावन को मना करते थे लोगों की इतनी बाते सुनने के बाद राकी सावन का कोई भी रियक्शन सामने नहीं आया भी देखना यह है कि राकी सावन उन लोगों को मूत और जवाब देती है या नहीं जो राकी सावन के बारे में उल्टी सीधी बाते करते हैं तो यह थी मैं आज की वीडियो आपका क्या कहना है इस वीडियो के बारे में वो मुझे नीचे कॉमेंट सेक्चन में लाजमी बतना मुझे रहेगा आपको कॉमेंट्स का इनतजार वीडियो पसना तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना पुलिएगा